नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि भारत में मातृ मृत्यु दर यानी Maternal Mortality Rate जो है वो घट रही है। बहुत एक अच्छी news है, बहुत पॉजिटिव रिजल्ट जो है वो भारत सरकार ने हासिल किया है। तो आज हम ये देखेंगे कि भारत सरकार ने कौन-कौन सी ऐसी स्कीम चलाई जिसके कारण हम ये बहुत एक अच्छा रिजल्ट हमें मिल पाया है। Maternal Mortality Rate जो है वो भारत के अंदर जो डिक्लाइन हुई है, जो कम हुई है, वो 10 पॉइंट कम हुई है, बहुत एक अच्छा है। WHO ने सराहना भी की है इस चीज़ की। साथ ही साथ भारत के अंदर क्यों कौन-कौन से राज्य हैं जिन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है और कौन-कौन से ऐसे राज्य हैं जहां पर अभी भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है सुधार की, तो इन सब चीज़ों को हम जानने वाले हैं। एक डेफिनेशन के अंदर एक डेफिनेशन भी हम इसके अंदर डिस्कस करेंगे कि मातृ मृत्यु दर कहते किसको हैं, कौन सी महिलाओं को इसके अंदर शामिल किया जाता है। क्लियर? तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और पीडीएफ के लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ कि पीडीएफ जो है वो आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और वहां से अगर ओपन ना हो उस लिंक से तो एक सीधा काम करिए, टेलीग्राम ओपन कर लीजिए, वहां पर आप सेल्फ, Self Study टाइप करिए और जब आप ये टाइप करेंगे तो इस तरीके का अगर आपको आइकन नजर आता है तो यहाँ पर लगभग 10,000 के आसपास जो है बच्चे जुड़े हुए हैं, तो वहां से आप सीधा कनेक्ट होकर या ज्वाइन होकर डाउनलोड कर सकते हैं इस वीडियो की पीडीएफ। ओके, तो अभी हाल ही में क्या है, रजिस्ट्रार जनरल के sample registration system, sample registration system यानी SRS, SRS ने भारत में वर्ष 2017-19 में मातृ मृत्यु दर यानी Maternal Mortality Ratio पर एक विशेष बुलेटिन या कहें कि एक विशेष रिपोर्ट कह सकते हैं, आंकड़े कह सकते हैं, ये प्रस्तुत किए हैं। और ये जो है इस चीज़ को कवर किया गया है द हिंदू न्यूज़पेपर के अंदर। और ये जो SRS ने कहा है कि भारत के अंदर जो है वो Maternal Mortality Ratio जो है वो 10 पॉइंट कम हुई है। क्लियर? तो एक बहुत एक अच्छी news है ये। अब जाने कि WHO के अकॉर्डिंग Maternal Mortality Ratio के अंदर किसको इंक्लूड किया जाता है, यानी मातृ मृत्यु दर के अंदर कौन सी महिलाओं को शामिल किया जाता है। तो विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी WHO world health organisation ने कहा है कि जो महिला प्रेग्नेंट है और प्रेगनेंसी के खत्म होने के बाद, प्रेगनेंसी के खत्म होने के 42 दिन तक, यानी इस पीरियड तक कहें कि जो प्रेग्नेंट हुई, प्रेग्नेंट होने के प्रेगनेंसी खत्म होती है और प्रेगनेंसी खत्म होने के 42 दिन भी खत्म हो जाते हैं, अगर यहाँ पर किसी महिला की मौत हो जाती है, उस महिला की मौत हो जाती है, तो उसको मातृ मृत्यु दर के अंदर शामिल कर लिया जाएगा। ओके, और इसको मापा कैसे जाता है? मातृत्व मृत्यु दर को, यानी मैटरनल, Maternal Mortality Ratio किसको कहते हैं? कहते हैं उसको है कि 1 लाख जीवित बच्चों पर, 1 लाख जीवित बच्चों पर होने वाली माताओं की मृत्यु को क्या कहा जाता है? MMR यानी Maternal Mortality Ratio, या फिर कहें रेट भी आप इसको कह सकते हैं। ओके, तो एक बार जरा इसके बारे में बात कर लेते हैं कि रजिस्ट्रार जनरल ऑफ India ये क्या है। देखिए, रजिस्ट्रार जनरल ऑफ India जो है वो भारत के होम मिनिस्ट्री के तहत ये काम करता है। ये जनसंख्या गण, जनसंख्या की गणना के साथ साथ भारत के अंदर जो भी मृत्यु दर है, जो भी जन्म जन्म मृत्यु दर नहीं, जो भी मृत्यु और जन्म उसके रजिस्ट्रेशन का काम करता है। और इसके अलावा जो ये SRS यानी सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम जो है वो भारत के अंदर फर्टिलिटी रेट क्या है, यानी हमारे देश में जो जनसंख्या बढ़ रही है उसकी स्पीड क्या है उसको बताता है। और साथ ही साथ डेथ रेट क्या है कि मरने वालों की जो स्पीड है या फिर जो किस दर से वो घट रहे हैं, मर रहे हैं, उसका भी ये अनुमान लगाता है। देखिए, भारत के अंदर SRS सबसे बड़ा एक डेमोग्राफिक सैंपल सर्वे है भारत का ये, जो क्या काम करता है कि जो संकेतक राष्ट्रीय प्रतिनिधि नमूने के माध्यम से, संकेतक प्रतिनिधि नमूने के माध्यम से ये क्या काम करता है कि डायरेक्ट ये बता देता है कि मातृ मातृ मृत्यु दर क्या चल रही है, उसका अनुमान लगा सकता है। अब अनुमान कैसे लगा पाता है, क्योंकि देखिए यहाँ पर एक वर्बल ऑटोप्सी उपकरण है यानी इंस्ट्रूमेंट है, जिसके तहत क्या होता है कि SRS में दर्ज मौतों के प्रतिबंधित प्रबंधित किया जाता है कि भाई कारण क्या है, मरने का क्या कारण है। तो इसके पास एक डायरेक्ट इंफॉर्मेशन रहती है कि किसी की मृत्यु हुई है वो क्यों हुई है, तो सीधे तौर पे ये बता सकता है कि कितनी जो भारत के अंदर मृत्यु दर जो है वो चल रही है, मैटरनल मोर्टेलिटी रेट क्या चल रही है, फर्टिलिटी रेट क्या चल रही है भारत के अंदर। क्लियर हुआ। अब आगे चलते हैं। देखिए MMR को लेकर भारत की स्थिति के बारे में बात करते हैं। अभी आपको जैसे पता है कि 10 पॉइंट के अंदर गिरावट आई है। इससे पहले कितनी थी? इससे पहले 2016-18 की बात करूं तो 113 थी और 113 से घटकर अब कितनी आ गई है, 103 आ गई है। लगभग 8.8% के अंदर गिरावट आई है। और देश भर में पहले की बात करूं 2014-16 के अंदर 130 थी, 15-17 के अंदर 122 आई, 16-18 के अंदर ये 113 आई, 17-19 के अंदर ये 103 आ गई। तो एक तरीके से आप देखें तो काफ़ी ज़्यादा अचीवमेंट हम जो है वो करते आ रहे हैं, 130, 122, तो हम लगातार जो है वो घटाते ही आ रहे हैं। बहुत बढ़िया एक चीज़ है। और भारत में 2020, 2020 तक 100 प्रति लाख जीवित जन्मों, प्रति लाख 100 महिलाओं की मतलब कि एक एक लाख पर जीवित जन्मों के राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति यानी नेशनल हेल्थ पॉलिसी के लक्ष्य प्राप्त करने के काफ़ी करीब था। यानी हमने कहा था भारत सरकार ने कि भारत के अंदर 1 लाख जीवित बच्चों के ऊपर 100 महिलाओं की ही मृत्यु हो रही है, तो इन, इन्होंने एक आंकड़ा किया था कि भाई इसी लक्ष्य को तो हमें हासिल करना ही करना है। ये 2020 तक जो हम अचीव कर चुके हैं। 2030 तक जो ये आंकड़ा है वो कहा गया कि 100 से घटाकर आप 70 कर दीजिए। क्लियर हुआ। तो ये जो है एक तरीके से सस्टेनेबल जो यूएन ने जो डिसाइड कर रखा है ना, यूएन के द्वारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के अंतर्गत ये आने वाली एक चीज़ है, तो एसडीजी के तहत ये आती है। ओके, अब यहाँ पर कई विकसित देशों की बात करें तो जो अलग-अलग जो देश हैं उनके अंदर MMR जो है वो एक सिंगल डिजिट के अंदर आ गया है। भारत के अंदर हम जो लक्ष्य जो स्थापित करके बैठे हैं 70 करके बैठे हैं और हमने 100 का तो हासिल कर ही लिया है। अब यहाँ पर हम सौ ती-, तीस पॉइंट जो है हमें और घटाने हैं। और काफ़ी सारे ऐसे देश हैं जहाँ पर सिंगल डिजिट चलती है, जैसे इटली, नॉर्वे, पोलैंड, बेलारूस, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ 2 है। बहुत कमाल की चीज़ है यार, सिर्फ 2। और जबकि मैं बात करूं जर्मनी, यूके, यहाँ पर 7 है, सिर्फ और सिर्फ 7। कनाडा में 10 है, अमेरिका में 19 है। और भारत के अगर पड़ोसी, क्योंकि हमें तो पड़ोसियों की तो खैर खबर तो रखनी पड़ती है ना, नेपाल की बात करूं तो 186 है, बांग्लादेश में 173 है, पाकिस्तान में 140 है, और श्रीलंका और चीन के अंदर तो कह सकते हैं कि काफ़ी एक अच्छी इन्होंने का, काम किया है, 18.3, यहाँ पर 36, इस हिसाब से काफ़ी अच्छा इन्होंने इंप्रूवमेंट कर रखा है यहाँ पर। ओके, अब भारत के अंदर जो राज्य विशिष्ट हैं उनके बारे में बात कर लेते हैं कि भी राज्य के अंदर किस किस राज्य ने बहुत अच्छा काम किया है। देखिए S D G, S D G के तहत यानी सतत विकास लक्ष्य हासिल करने वाले राज्यों की संख्या पहले 5 थी, अब 7 हो गई। यानी एसडीजी के अंदर, इसके अंदर सस्टेनेबल, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो जितने राज्यों ने इसके अंदर प्रगति की है वो पहले 5 थे, अब 7 हो गई हैं। मैटरनल मोर्टेलिटी रेट की बात करूं तो केरल जिसमें सबसे कम 30, महाराष्ट्र उसके बाद आता है 38, तेलंगाना 56, तमिलनाडु 58, आंध्र प्रदेश 58, झारखंड 61, गुजरात 70। यानी केरल ने सबसे कम MMR दर्ज किया है, जिसके कारण क्या है हम 103 का जो लक्ष्य है वो हासिल कर पाए हैं। ओके, और देखिए केरल के मातृ मृत्यु दर में 12 अंक की गिरावट आई है, पहले जो थी ये, अ, 42 थी। ओके, पहले ये 42 थी और ये अब घटाकर मतलब कि कम कर कर इन्होंने मतलब कि काफ़ी सारे इंप्रूवमेंट किए हैं, जिसके कारण ये जो है वो 42 से कम होकर 30 आ गई है। ओके, अब 9 राज्य ऐसे हैं जिन्होंने, जैसे हमने कहा रख-, क्या रखा था ना कि हमें 100 तक लेके आना है, हमें 100 तक लेके आना है प्रति लाख पर, तो 9 ऐसे राज्य हैं जिन्होंने क्या किया है, इसको हासिल कर लिया है। अ, जैसे कर्नाटक के अंदर 83 रहा है, हरियाणा के अंदर 96 रहा है। और जो राज्य इसको हासिल नहीं कर पाए हैं उनके बारे में बात करूं, देखिए उत्तराखंड हो गया, पश्चिम बंगाल हो गया, जहां पर देखिए काफ़ी ज़्यादा है, उत्तराखंड में 109 है, पश्चिम बंगाल में 109 है, पंजाब में एक सौ च-, एक सौ चौदह है, बिहार में 130 है, उड़ीसा में 136 है, राजस्थान के अंदर 141 है। MMR यहाँ पर कितनी रह रही है, 100 से लेकर 150 के बीच में रह रही है। जबकि छत्तीसगढ़ की बात करूँ तो बहुत ज़्यादा है, 160 हो जाती है। मध्य प्रदेश में 163 हो जाती है, उत्तर प्रदेश के अंदर 167 हो जाती है, असम में 205 है जिसमें 150 से भी ज़्यादा है। तो आप ये मैप देखेंगे ना, जो जितना भी ये जो डार्क रेड कलर का है, तो यहाँ पर मैटरनल मोर्टेलिटी रेट जो है वो काफ़ी ज़्यादा हाई है। और इससे भी कम वाले एरिया आ जाते हैं, ये जो आपको ऑरेंज कलर का दिख रहा है, और ये जो एरिया है लाइट ब्लू कलर का, तो यहाँ पर बहुत कम है, यानी 70 से भी कम ला के रख लिया। तो आप एक मैप से भी इस चीज़ को समझ सकते हैं।
जो भारत सरकार ने अचीव किया है, कौन-कौन सी सरकारी पहलें जो यानी कहें कि इनिशिएटिव जो भारत सरकार की तरफ से चलाए गए थे उनके बारे में बात कर लेते हैं। जैसे भारत सरकार ने जननी सुरक्षा योजना चलाई थी, प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान चलाया था, जिसमें क्या कहा गया था, हर महीने की 9 तारीख को जो गर्भवती महिलाएं हैं वो अपना एक तरीके से सुनिश्चित, व्यापक और गुणवत्तापूर्वक एक टेस्ट करवा सकती हैं, निःशुल्क ये टेस्ट होता है। इसके अलावा प्रधानमंत्री मातृ मातृ वंदना योजना चलाई गई, पोषण अभियान और लक्ष्य दिशा निर्देश ये चलाया गया भारत के तहत। यानी काफ़ी सारे इनिशिएटिव भारत सरकार की तरफ से चलाए गए हैं जिसके कारण जो मैटरनल मोर्टेलिटी रेट जो है वो कम हो पाई है। अब आगे की राह क्या है, क्योंकि काफ़ी सारे राज्य अभी भी हैं जिन्होंने 100 से ऊपर हम देख रहे हैं, 150 से ऊपर भी हम देख रहे हैं जिनके अंदर मैटरनल मोर्टेलिटी रेट चल रही है। तो एक तरीके से देखा जाए तो जहां पर अगर मातृ मृत्यु दर क्या बताती है उस क्षेत्र की, ये बताती है कि महिलाओं के प्रजनन स्वास्थ्य का पैमाना कैसा है, कि क्या से वहां पर महिलाओं की स्वास्थ्य की देखरेख हो रही है, तो ये बहुत मापता है, दिखाता है हमारे सामने। साथ साथ अगर WHO ने भारत की, ये मैंने कहा था ना कि देखिए WHO ने मातृ मृत्यु दर को कम करने पर भारत के प्रयासों की सराहना भी कर चुका है कि बहुत अच्छा काम किया जा रहा है भारत सरकार के द्वारा। अब एक जो बहुत सारे जो ऐसे राज्य रह गए हैं जहां पर मैटरनल मोर्टेलिटी रेट जो 100 से भी ऊपर है या फिर कहें कि 150 से ऊपर है, तो उनको कम करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, वहाँ पर इनिशिएटिव चलाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, महिलाओं के स्वास्थ्य के ऊपर ध्यान देने की ज़रूरत है, तो ये सब किया जाना चाहिए। तो उम्मीद करता हूँ कि ये जो आज का लेक्चर है वो आपको समझ में आया होगा। तो समझ आया होगा तो मुझे कैसे से बता सकते हैं, तो या तो कमेंट करिए या लाइक कर दीजिए कर दीजिए वीडियो को, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए जिससे मुझे अच्छे से समझ आ जाएगा। पीडीएफ के लिए मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि टेलीग्राम में आपको लिंक, टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और कुछ ज़्यादा ही पसंद आए हैं तो शेयर कर सकते हैं वीडियो को एज वेल एज चैनल को भी। Thank you for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।